प्रिविश क्लास के अंदर आपका हर्दिक स्वागत है आज अपनी स्थार्ट कर रहे हैं नेक्स्ट जो अपनी प्रिविश क्लास के अंदर पढ़ा था अब अपन पढ़ते हैं अलग लग टाइप के कौन कोन से बैक्टरिया का क्लासिफिकेशन है किस टाइप का है और किस structure उसमें पाई जाती है तो उसके बारे में बात करेंगे classification of the bacteria देखो सबसे पहले अपन पढ़े थे microbiology के अंदर microorganism तो microorganism की बात करें तो जिसके अंदर bacteria, virus, fungus, seval, protozoa की अपन बात की थी उसके बाद में आपन बैक्टरिया के अंदर microorganism के अंदर अपन बैक्टरिया लिया है और उस बैक्टरिया के अंदर आपन क्या फढ़ रहे है? classification classification फढ़ रहे हैं जिसके अंदर अपन बात किया था free waste class के अंदर की बैक्टरिया है उसका classification क्या है? देखेगा बैक्टरिया के अंदर अपन उस टाइम थोड़ा लिखाया था सबसे पहले था कोकाई दूसरा था bacilli और तीसरा था spirilla उसके बाद में था fourth नमर फे है था vibrio उसके बाद में है इस्पाइरो चैट्स उसके बाद में है आपका mycoplasm mycoplasm तो यह जो type है वो किसका classification है? बैक्टरिया का classification है आज इनके बारे में फड़ने वाले हैं कि यह किस type के होते हैं? इनका क्या आकार होता है? ठीक है ना? तो उसके बारे में आज फड़ेंगे पढ़ेंगे how to define the bacteria जैसे की कोकाई क्या होता है? बैसलाई क्या होता है? इस परिला क्या होता है? उसके बारे में फड़ने वाले हैं ठीक है? देखेगा इस्टार्ट करते हैं सबसे पहले classification of bacteria जिसके अंदर अपन क्या लेंगे? सबसे पहले लेंगे कोकाई यहां कोकाई तक अपने यह classification तक का अपने लिखवा दिया था उसके बाद में आज next इस्टार्ट करते हैं देखेगा कोकाई heading डालिएगा कोकाई कोकाई आज थोड़ा बार से voice आएगा क्योंकि गाड़ी बारी चल रहा है थोड़ा भीड ज्यादा है कोई दिकत नहीं है अपने डारिक्ट आपनको फोकस रखना है मेरी voice पर ठीक है कोई दिकत नहीं होना चाहिए देखेगा सबसे पहले हैं बेक्रिया के classification के अंदर कोकाई और कोकाई के बारे में लिखेंगे तो सबसे पहले लिखेगा definition कोकाई का definition लिख लिजेगा लेखेगा definition की बात करें एक कोकस लिखेगा एक कोकस जिसको हम प्लूरल में क्या बोलते हैं प्लूरल के अंदर क्या बोलेंगे कोकाई कोकाई, a cocos is any, is a bacterium, bacterium, यहाँ पर लिख लो, is a bacterium, bacterium, यह क्या है, bacteria that has a, has a spherical, spherical oval, sorry, oval नहीं, avoid, avoid, या, generally, generally, round shape, r-o-u-n-d, round shape, देखिए, यह इसका definition है, कोकस की बात करें, ठीक है न, जिस वर्ड के जिसे कोकस है, तो कोकस की बात करें, एक कोकस, जिसको फलूरल के अंदर क्या बोलेंगे, कोकाई, या, a cocae, is a bacterium, एक bacteria है, that has a spherical, यह spherical shape का हो सकता है, देखिएगा, यह spherical का type का हो गया, यह odd, अंडाकार पर हो गया, है न, spherical, odd, अंडाकार, and generally round shape, यह generally क्या होता है, round shape को देखने को मिलेगा, एक बात आपको यहाँ पर याद लगना है, एक्जाम के अंदर यह आएगा, कि जो कोकाई है, उसका shape कैसा होता है, है न, shape of the cocae, उसके अंदर आप कर रहे जाएगा, है न, कुंडली type कर रहे जाएगा, दूसरे बहुत सारे type का देदेंगे, तो आपको ध्यान लगना है, क question आपका यहाँ से बनेगा, next देखिएगा, types of the cocae, heading डालिएगा, type of the cocae, heading डालिएगा, types of the cocae, types of the cocae, कोकाई के कौन-कौन से types होते हैं, तो कोकाई के अंदर types की बात करें, तो सबसे पहले हैं, लिखेगा, diplo cocae, diplo cocae, diplo cocae, कौन सा पहला type है, diplo cocae, देखो अपने भी क्या पड़ा है, कोकाई पड़ा है, कोकाई एक bacteria है, और उसका bacteria का safe की बात करें, तो यह spherical safe का है, यह average safe, अंडाकार का safe का हो सकता है, यह generally round safe, यह तीन safe आपको याद रखना है, ठीक है, उसके बाद में, types of the cocae की करें, तो सबसे फेले type है, five, six type के होते हैं, जिसके अंदर सबसे पहला है, diplo cocae, है ना, diplo मतलब डबल, और cocae मतलब cocae, है ना, तो इसके अंदर क्या देखने को मिलेगा, it is found in pair, लिखेगा, it is found, it is found in pair, यह pairs के रूप में रहेंगे, या arrange, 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 in pair, sabed, देखेगा, कितना voice आ रहा है, ठीक है, diplo cocae के अंदर है, it is found in pair, यह pair के रूप में रहेगा, या arrange in pair, sabed, ठीक है, तो देखेगा, diplo cocae, diplo, यदि मैं cocae या cocus की बात करूँ, तो यह cocus हो गया, यह हो गया, monococcus, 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 यह देखो, क्यूंकि cocae का save कैसा होता है, अंडा का round होता है, तो यह मैंने round बना दिया, तो इसको यदि, यह structure है, वो monococcus है, अब यहां पर क्या है, diplo cocae, मतलब डिपलो मतलब दो, तो इसके अंदर हम बात करें, तो यह जो arrangement रहेगा, इसका यह रहेगा, है ना, तो यह क्या रहेगा, diplo cocae, यह diplo cocae रहेगा, दो-दो के अंदर रहेगा, एक microscope से देखने से cocae की structure है, वो किस टाइब की दिखाई देगी, diplo cocae दिखाई देगी, जिसके अंदर यह इस परकार का arrangement देखने को, इस परकार का देखने को मिल सकता है, इस परकार का देखने को मिल सकता है, तो यह सब अपने अलग-लग arrangement के अंदर दीखने को मिलेगा, तो यदि एक کوcae दिख रहेगा, तो यह ताहई, एक ही दिख रहेगा, तो वो क्या हुआ, मोनो-कोकाई हो जाएगा, है ना, बट उसके अंदर दो arrangement रहेगा, मायक्रो इसको फैसे देखते हैं, तो दो-दो का arrangement रहेगा, पेर के रूप में रहेगा, जोडों के रूप में रहेगा, तो उसको कैसे different करेंगे, कि diplo-kokaई टाइप का cocoa है, है और यह एक bacteria है और bacteria किस टाइब का है दिपलो कोकाई का है ठीक है इस में आपको याद रखना है दूसरा निभी बात करें, example की बात करें देखेंगा इनका example example के अंदर रहेगा न्यूमो कोकाई example की बात करें तो इसके अंदर रहेगा न्यूमो कोकाई न्यूमो कोकाई दूसरा रहेगा गोनो कोकाई गोनो कोकाई गोनो कोकाई डिपलो कोकाई के अंदर बात करें एक्जामपल की बात करें तो न्यूमो कोकाई और दूसरा है गोनो कोकाई यह बैक्टरिया है यह डिजीज कोज करता है यह इंफेक्शन कोज करता है निमो कोकाई infection to pneumonia गौनो कोकाई गौनुरिया है ना तो यह जो कोकाई है वो क्या करते हैं infection या disease कोज करते हैं तो बात अपने and diplo cocae diplo cocae के अंदर दो-दो का arrangement रहेगा example की बात करें तो निमो कोकाई और गौनो कोकाई यह इस टाइप के हैं बहुत सारे हैं मैं यह दिया आप लिखना इस्टार कर दे कि diplo cocae के कितने types होते हैं बहुत type होते हैं ठीक है ना तो एक-एक अपने example देखर के बात करेंगे ठीक है next है next यह diplo cocae हो गया उसके के बात में है स्ट्रेप्टो कोकाई देखेगा स्ट्रेप्टो कोकाई सेकंड है type के अंदर ए हो गया था और अब क्या है बी के अंदर लिखेगा स्ट्रेप्टो कोकाई यह चैन के रूप में पाई जाते है लिखेगा यह है चैन के रूप में पाई जाते हैं लिखेगा चैन होता ना वो chain के भिसाब देखेगा, एक microscopy से देखते हैं, तो जो कोकई है, istrepdo कोकई है, वो एक किस टाइप के दिखाई देगा, chain के रूप में दिखाई देगा, मैं गोल-गोल इसलिए बना रहा हूँ, round round इसलिए बना रहा हूँ, की कोकाई की जो इस्टेक्सर होती है वो किस टाइब की होती है राउंड इस्पेरिकल सेफ का होता है ठीक है तो ये हो गए आपका स्टेफ्टो कोकाई स्टेफ्टो कोकाई ठीक है ये चेन के रूप में होते हैं ये आपको ध्यान रखना है यहां से कोशन बनेगा कि step to cocai है उसका shape कैसा होगा तो आप बोलोंगे यह chain के रूप में पाए जाते हैं ठीक है उसके बाद में c c के अंदर step philo cocai देखो यह है step to cocai और यह है step philo cocai ठीक है ना यह cluster के रूप में पाए जाते हैं कैसे पाए जाते हैं cluster arrangement of the cluster एक गुस्से के रूप में है ना देखिएगा यह cluster के रूप में पाए जाएंगे राउंड तो cocai का shape होता है रेगन रहेगा बस उसके बाद में के यह है cluster यह गुस्सों के रूप में पाया जाता है जैसे आपने देखा होगा cluster of graphs अंगूर का गुस्सा होता ना तो इस इस आप से दिखाई देगा ए माइक्रोइस कोफी से find out करते हैं तो एक cluster के रूप में दिखाई देगा देगा ने देगा तो यह है आपने जो इस shape का दिखाई देगा वो क्या दिखाई देगा इस्टेफाईलो कोकाई है ना इस्टेफाईलो कोकाई अब question आएगा आप confusion नहीं होना है कि इस्टेफटो कोकाई का shape कैसा होता है तो आप बोलोंगे यह chain के रूप में होते हैं ठीके ना यह यह पूशा जाएगा कि chain के रूप में होता है इस्टेफाईलो कोकाई यह यह देखो तो आप है दिखना इस्टेफाईलो कोकाई यह यह देखो एलो मतलब फाइल में क्या रखते हैं अंगूर रखते हैं फाइल में क्या रखते हैं अंगूर रखते हैं इस्टेप फाइलो यहाँ पर देखो फाइलो आया है इस्टेप फाइलो तो फाइल के अंदर क्या रखेंगे अंगूर रखेंगे और अंगूर क्या है क्लस्टर गुश्यों के रूप में होते हैं ठीक ना तो यह ज्यान रखना है और उसके बाद में यह फाइल में अंगूर में गुष्य पाइल के अंदर अंगूर रखते हैं तो इस टेप तो को कई के अपने आप चैन हो जाएगा वो चैन्जे हो जाएगा हो तक क्या है कि सिमिलर वर्ड में आप कंफूजन हो जाते हैं याद वले ऑज जिसकी वज़े से क्या होता है अफ़र कंफूजन हो सकते है तो एक ठीक अंदर क्या राखते है अंगूर रखते हैं फाइल के अंदर रखते हैं, डोक्यूमेंट रखते हैं, क्या हुआ? बात में बात करते हैं, ठीक है? जाओ. नेक्स्ट देखिएगा, ट्रेट्स, ए, बी, सी हो गया था, और डी है, ट्रेट्स, ट्रेट्स के अंदर रहे हैं, ये चार के चम्भू में पाए जाते हैं, ट्रेट्स या, आप उसको ये भी लिव गया है, टेट्रा कोकास, टेट्रा कोकास, टेट्रा कोकास, टेट्रा कोकास, टेट्रा is related to four, है ना? ये, ये है, चार के सम्भू, सम्भू में पाए जाते हैं, पाए जाते हैं, किसके समुम में पाए जाता है 4-4 का गुरूफ होता है जैसे ऐसे एक माइक्रो इसको भी से देखते हैं तो 4-4 का गुरूफ रहेगा 4-4 का गुरूफ रहेगा ठीक है तो ट्रेट्स या टेट्राकोकस ये 4 के रूप में समुम में पाए जाते हैं, ठीक है, उसके बाद में हैं, E के अंदर रहेगा, Octades, यह है, यह 8 के समू में पाए जाते हैं, Oct related to 8, यह 8 के समू में पाए जाते हैं, यह 8 के समू में पाए जाते हैं, इनको इनको चारचिना के नाम छे भी जाना जाता है, ठीक है, Tetrakocus, यह 4-4 के समू में पाए जाएंगे, और यह 8 के समू में पाए जाएंगे, इसके अंदर इस टाइप की इस्टेक्सर देखने को मिलेगी, मिलेगे और चेन के रूप में भी किस टाइप का रूप में आठ का आकार में देखेगा आठ का समू होगा ठीक है ना तो ये आठ के समू वाला इस्ट्रिक्सर दूसरा है टेटरकोकस के अंदर चार चार का चमू रहेगा ठीक है उसके बाद में देखते हैं type of bacillite तो कोकस है या कोकई है उसके अंदर आपको ध्यान रखना है कि किस-किस type का इसका classification है किस से परकार के होते हैं और कौन-कौन से shape में पाए जाते हैं ठीक है अब ये अपने कोकई का complete हो गया अभी लेते हैं bacillite bacillite या bacillus क्या लेते हैं types of bacillite heading डालिएगा bacillite bacillite के अंदर क्या है type of bacillite types of bacillite types of bacillite types of bacillite ये सड़नुमा होता है ठीक ना लिखेगा ये सर नुमा जिसको आप लिखेगा सर नुमा सर को क्या बोलते हैं rod rod या strick strick saved rod या strick saved होते हैं ये कैसे होते हैं strick sap होते हैं या rod safe होते हैं कुष बेसिलाई की लंबाई एंड चोड़ाई बराबर होती है बराबर होती है यह आपको याद रखना है कोश्चन ऐसा आएगा कि बेसिलाई की सेप कैसे होती है तो यहाँ पर लिका हुआ है यहाँ पर आपका कोश्चन बनेगा कि यह सर्दुमा होता है यह रोड सेप का होता है या ये इस्ट्रिक सेप का होता है इस बात को आपको जान में रखना है कुछ बेसिलाई की लंबाई एंड सोडाई बराबर होती है जैसे मैं रोड बनाता हूँ देखिएगा ये वाला ये वाला है ना ऐसा होता है ऐसा अब जो पहले बताया था कोकस की बारे में बात किया था तो कोकस इजे इस्पिरिकल या राउंड सेप वो कोकस क्या था ऐसा इस्पिरिकल या राउंड सेप का था है ना बट ये क्या है कि ये जो बेसिलाई है वो क्या है वो है अपने रोड सेप की होती है तो यह जैसे road होता है गाई से इस टाइप का होगा एक होगा तो mono baseball है एना वो आपना आगे बात करते हैं कुछ baseball की लंबाई या और शोड़ाई बराबर होती है यहाँ पर जो लंबाई या और सोड़ाई है आपको दिकरी है वो सोड़े या लंबाई बराबर हो सकती है बट इसकी सेफ है वो आपको याद रखना है लेकियो याद रखने का रोड है ये रोड है बेसी मतलब भी सही जाती है है ना रोड भी सही जाती है याद रखना रोड रोड उसको छोड़ दीजिए आप अपने tricks के हिसाब से याद कर दिए मैंने तो यह से याद किया था कि रोड भिषह जाती है ना? रोड को बिसाते है ना? तो यह वो वाला रोड नहीं है यह रोड है शडुनुमा वाला है तो रोड भिषह जाती है तो ध्यान रखना है भिषह मतलब bacilli type का अब देखते हैं, हेडिंग डालिएगा कि Types of Bacillite, Types of Bacillite, Bacillite का टाइफ कितने है, B.A. Bacillite, Bacillite, सबसे पहले है, Coco Bacillite, Coco Bacillite, जिसके अंदर है, Coco Bacillite, है ना, तो इसमें क्या होगा, कि सिंपल इसकी लंबाई और सोड़ाई बराबर होती है, लंबाई एंड, सोड़ाई बराबर होती है, होती है, ठीक है, Coco Bacillite के अंदर क्या होगा, सेप की बात करें, तो ये ऐसा होता है, ठीक है, ये बाला, एक माइक्रोइस्कोपी से देखते हैं, तो Coco Facilite की इस परकार की देखने को मिलेगी, ठीक है, इनकी लंबाई और सोड़ाई क्या होती है, बराबर होती है, दूसरा है, स्टेप्टो, स्टेप्टो, बेसिलाई, पेले बाल पहे थे, इस्टेप्टो, को काई, जिसका चेन के रूप में था, और अब क्या है, step of baseline और step of baseline है वोबि क्या किस रूप में रहता है chain के रूप में रहेगा यह बैसिलाई लिखेगा यह बैसिलाई chain के रूप में पाये जाते हैं यह चेंड के बात करें इसके example की बात करें तो क्या है step toe base c step toe base c lie है ना step toe base c lie यह chain के रूप में पाई जाते हैं एक question यह है एक question यह है important है और कोकई के अंदर भी chain के रूप में था बट उसका shape कैसा आ रहा था round आ रहा था और इसके अंदर step toe base c lie के अंदर इसका shape base c lie का shape कैसा होता है वो रोड के shape का होता है तो इसके अंदर chain के रूप में तो है बट यह इस type का रहेगा इस बात को आपको ध्यान रखना है a different between the cocae and base c lie वो आपको ध्यान में रखना होगा यह ऐसे ऐसे भी हो सकता है yes yes देखो chain के रूप में है बट क्या है एक रोड के shape में है है ना रोड के shape में है इस ट्रिक्टर के shape में होता है ठीक है उसके बाद में next देखेगा इसका example हो गया उसके बाद में देखें next ज्यादा नहीं है basic है बस आपको ध्यान रखना है बट इसमें से कोशन आ सकता है है इसमें से कोशन आएगा तीसरा है Chinese sign is sign is letter letter या क्योणी form क्योणी form pattern pattern ठीक है उस टाइप का बेसले होता है इसके अंदर लिखेगा यह कौन के रूप में पाए जाते हैं लिखेगा यह कौन के रूप में पाए जाते हैं यह कौन के रूप में पाए जाते हैं तथा तथा sign is sign is इज लिख लिखेगा तथा sign is letter लेटर के pattern में दिखाई देते हैं देते हैं Chinese letter या क्योणी form pattern यह कौन के रूप में पाए जाते हैं यह कौन के रूप में पाए जाते हैं तता यह sign is लेटर के pattern में दिखाई देते हैं एक माइक्रोइस्कोपी से देखते हैं आपने देखा होगा sign is letter जैसे आपने देखा होगा ऐसे से लेंग्वेज होगा आपनको पढ़ने में मालूम नहीं पढ़ता है यह क्या लिखा हुआ है होगा नहीं होगा ऐसे लिखाऊ होता है आपना देखा होगा बड़े-बड़े holding वे जो चाइनीज लेटर है तो उसके अंदर कौन सी लेंग्वेज है चाइनीज लेंग्वेजग है तो ऐसी लेंग्वेज देखकें को मिलेगी थो एक माइक्ट्रीज को फिर्चे Ic тр 一起 है क्षान के रुप में होता है जैसे आपने देखा होगा एसे से होगा अब कोई नाम लिखा हुआ हो ता है उसके बाद में है comma sap का bacteria तीसरे नमर पे है ये हो गया उसके बाद में है चौते नमर पे हो गया comma sap comma sap comma sap ये comma के रूप में पाए जाते हैं इसका कैसे sap होगा ये है comma comma लगाते हैं ये वाला ऐसे comma के sap का comma के रूप में रूप में पाए जाते हैं पाए जाते हैं comma के रूप में पाए जाते हैं ये करव रूप में भी दिखाई देते हैं m-m-c-u-r-v-e-d करव रूप में रूप में दिखाई देते हैं दिखाई देते हैं एक माइक्रोइस्कोपी से जाज करते हैं तो यह कैसा दिखाई देगा करव रूप में दिखाईगा ऐसा ऐसा रूप देखिएगा कि एक बेसिला ही है रोड़ सेप का है बट यहां पर देखो कॉमा लटाइप लगा हुआ है हाना ऐसा ऐसा यह इस टाइप की स्टेक से देखन इसके अंदर कॉमा के अंदर एक्जामपल की बात करें विब्रियो विब्रियो एक्जामपल क्या है विब्रियो जैसे आपने देखा होगा विब्रियो कॉलेरा हेजा का जो बेक्रिया है वो है विब्रियो कॉलेरा और विब्रियो कॉलेरा का सेप की बात करें तो क्या सेप सेप रहेगा। कहचा कोमा सेप रहेगा। VVA के अंदर रहेगा। very-very important रहेगा. Question यह आएगा कि कोमा सेप जो bacteria होता है उसका वो कौन सा bacteria है तो आपको याद रखना है, वीबरियो cholera है वो एक कोमा COP tuning का bacteria है, यह ऐसा आसकता है कि विब्रियो कॉलरा का जो सेफ है वो कैसा रहेगा? विब्रियो कॉलरा रहेगा कैसे भी कॉशन आपका आसकता है उसको आपको जयान में रखना होगा ठीक है? नेक्स्ट आपने परते हैं, इस्पाहिरला इस पर इडिलाब दो तिन दिन क्लास थोड़ा डिश्टिप रहेगा क्योंकि अभी स्टुडेंट के एक्जाम फोर्म आ गए हैं थोड़ा ओपीशिल काम में बहुत बीजी हैं तो भी आज अरली मॉर्निंग के अंदर क्लास लेने की कॉसिस की है नहीं तो सारी जो क्लास होती है मेरा रात में दस बज़े के बाद में होता है क्योंकि टाइम नहीं मिलता है तो दस बज़े से रात में जितना भी होता है उस टाइमें करते हैं क्लास और अभी अरली मॉनिंग में किया है बट आज बार की जो voice है वो ज़्यादा आ रही है कोई दिकत नहीं है आप उनको फड़ाई फेवर ध्यान रखना है नेक्स्ट बात करते हैं इस्पाइरिला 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 की बात करें तो ये एक सक्त कुंडली नुमा होता है नुमा ये एक सक्त कुंडली नुमा आकरती में पाए जाते हैं इसका जो सेफ है इस्पाइरिला इसका सेफ क्या होगा कुंडली नुमा होगा पाए जाते हैं लिखेगा रिजीड इस्पाइरल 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 इस् करें तो एक्जामपल के अंदर रहेगा इस्पाईरिल्लम इस्पाईरिल्लम यह आपका बैक्ट्रिया रहेगा ठीक है उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं फौर्थ नमबर के अंदर क्या लिखाया था विविड्यो देखो यह आगे आपका विविड्यो यह करवड या कौमा के रूप में पाए जाते हैं ये सक्रिय रूप से गतिसील होते हैं गतिसील होते हैं देखिएगा ये लसिले भी होते हैं उपर लिखता हूँ मैं ठीक है देखिएगा थोड़ा टाइम लगेगा वीडियो बड़ा होता है बट यदि आप मेरा सारी सारी क्लासे लेंगे फूरी फूरी क्लासे लेंगे फूरे फूरे नौट्स बनाऊंगे तो एक दिन आप exam के बाद में आप feeling करोंगे कि जितने भी पढ़ाय थे उसे बार कोई भी question नहीं आया बस इस बात का आप ध्यान रखना बहुत सारे students है जो shortcut अपनाते हैं बट आगे कहीं न कहीं किसी भी more के अंदर वो question आ जाता है और वो books के अंदर नहीं होता है या आपने नहीं करोंग या कॉमा के रूप में पाए जाते हैं ये सक्रिय रूप से गत्ति सील होते हैं ये सक्रिय रूप से कैसे होते हैं गत्ति सील होते हैं ठीक है इसका example की बात करें तो ये कैसे होते हैं example की बात करें gram negative होते हैं ग्राम ग्राम नेगेटिव टाइप के टाइप के होते हैं यह ग्राम नेगेटिव या ग्राम पॉजिटिव बैक्टरिया होते हैं मैं आपको एक लिस्ट बना के बताऊंगा कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टरिया के अंदर यह आएंगे ग्राम नेगेटिव बैक्टरिया के तो विब्रियो के अंदर रहेगा, एक्जामपल की बात करें, विब्रियो कॉलेरा, विब्रियो कॉलेरा, यह रहा है, हेजा होता ना हेजा, इसका केजूटु और्गनिजम है, विब्रियो कॉलेरा, विब्रियो कॉलेरा, हेजा डिजीज है, उसका केजूटु कारक या बैक् तो यह आपको ज्यान में रखना है next देखिएगा next है spirochitis spirochitis next अपन का क्या था वो हो गया था अपने spirilla हो गया था सबसे पहले बेसिला ही पड़ा sorry कोका ही पड़ा उसके बाद में बेसिला ही पड़ा तीसरा पड़ा था spirilla और fourth नमबर के अंदर क्या पड़ रहे है spirochitis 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 यह slender लिखेगा यह slender संक्रा slender संक्रा यह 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 य ये मिट्टी आओर गती हिन पानी में रहते हैं का रहते हैं गती हिन पानी में रहते हैं जो समुद्रण पानी जो पड़ा रहता है एक ही जगे वहाँ पर ये पाए जाते हैं और बहुत लसीले होते हैं लिखएगा इसके बारे में बात करें कि एक्जामपल की बात करें तो एक्जामपल है ट्रेपेनॉमा ये जो सिपलिस है सिपलिस है सिपलिस जो मैक्ट्रिया सिपलिस जो डिजीज है है यह ना सेक्षुल ट्रिंस्पिटेड डिजीज है उसका केज़विट और्गनीजम है सिपलिस का जो केज़िव और्गनीजम है वो ट्रेपोनोमा pelvis am है है ना ट्रेपोनोमा प contributors – एक spiral settease type का baseline है इसका जो आकरती की बात करें तो ये slender संक्रा एवं spiral आकरती का होता है slender संक्रा या spiral आकरती का होता है spiral के अंदर आपने देखा होगा कैसा होगा spiral ring के type का ऐसा होता ना ऐसा spiral cylinder संक्रा एक cylinder के रूप में रहेगा spiral के रूप में रहेगा देख दूसरा पहले वाला जो था spiral spiral एक सड़ नुमा कुंडली नुमा होता है इसका shape मैंने आपको नहीं लिखाया ता लिख देना ऐसा कुंडली नुमा ऐसा होगा ये spiral का shape है spiral लगा ऐसा कुंडली रूप में spiral आपको दूसरा है spiral सेटेज जिसका cylinder spiral आकार का होता है ऐसा spiral ring होते ना spring ऐसा होता है तो इसके अंदर दो परकार का होगा दो दो type का होगा ऐसे होगा न दो नो क्योंकि इसका जो बेसिलाई जो बेसिलाई है या उसके जो types की बात करें तो ये क्या होते हैं spiral shape का होता है तो इसमें single layer भी आ सकती है double layer भी आ सकती है उस बात का आपको ज्यान में रखना है example की बात करें तो टेपोनोमा फेलिडियम और टेपोनोमा फेलिडियम है वो एक जो simplest disease है उसका casualty organism है ठीक है उसके बाद में आपने 6th नमबर का last नमबर का बात करें कि किस टाइब का होगा mycoplasm mycoplasmic bacteria mycoplasmic bacteria mycoplasm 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 नहीं दिख रहा है लेख देते हैं वापिस mycoplasm mycoplasm के अंदर क्या होगा ये कोशी का भिती रहित ये कोशी का भिती रहित यह लिख दीजेगा mycoplasm is a mycoplasm is a the genes G-E-N-U-S genes of bacteria of bacteria of bacteria that like a cell that like a cell like a cell wall like a cell wall around their cell membrane around their cell membrane around their cell membrane तो इसके अंदर क्या होगा Mycoplasm Last वाला था 6 नमबर का Mycoplasm जिसके अंदर Mycoplasm is a genes of bacteria एक genes है Bacteria का gene है That lack of cell wall इसके अंदर क्या होता है Lake of cell wall होता है Important question है कि ऐसा कौन सा बेक्ट्रिया जिसके अंदर सेल वाल्व की कमी होती है सेल वाल्व नहीं होते हैं तो आपको बोना है माइको फ्लाजम माइको फ्लाजम बेक्ट्रिया होता है उसका जो सेल वाल्व नहीं होता है अराउंड देर सेल वाल्व मेंब्रेन है ना, cell membrane के उपर है, वो है cell वालोण नई होती है, उसमें कमी होती है, आप इंडी में लिखना चाहते हैं तो लिख दीजेगा, यह कोसी का भिति, इंडी में लिखना है तो लिख दीजेगा, यह कोसी का भिति इसकी इसलिए इसकी इस्ट्रक्षर सरस्णा इस्ट्रक्षर इंदी में क्या बोलते हैं चरच्णा इस्टेबल नहीं होती है इस्टेबल नहीं होती है तो यह आपका जो था वो अपन क्या था आज जो टाइप ऑफ बैसिलाई बैसिलाई के अंदर टाइप की बात की थी तो माईक्रास्र माईक्रलास्माइब इसटेबल नहीं होती है थीक है तो आज अपने क्या सबसे सबसे पढ़ा था Is माईक्रोर्गेम माईक्रो ओर इसम के बारे में कितने होते हैं तो आपने पढ़े थे वाइरस फरोटो जोब अ फंगाई और यह पढ़े थे उसके बाद में अपने मैं उठाया था कि बैक्टरिया बैक्टरिया के अंदर भी बहुत ससारे वी कोक टाइप का कोकाई 2011 किसको इस्पारिला ईस्पारी चिटर जस्पार o चेटेज उसके बाद में अफन फुरे थे spheriocetes के बाद में पढ़ा था ये वाला mycophlasm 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 यही तो फटे थे तो इसके अंदर इसके भी subtype थे इसके भी subtype थे इनके subtype नहीं थे इसके subtype थे इनके भी 5 subtype थे और spheriola और spheriocetes और mycophlasm ठीक है तो आज इतना ही और कल next class के अंदर पढ़ेंगे safe of the bacteria है ना या structure of the bacteria next heading अपन रहेगा structure of the bacteria bacteria की structure कैसे होती है उसके अंदर cell membrane क्या होता है कौन-कौन से उसके अंदर जो components होते हैं उसके बारे में आपन बात करते हैं तो यह जो लिखते हैं उसके अंदर आपको कोई changes करना है तो आप वहाँ पे comments में लिख सकते हो कि बड़े लिखने हैं सोटे लिखने हैं वैसे मेरे साब से कोई दिक्कत नहीं होगा आपको वहाँ पे YouTube पे जा करके यहाँ पे left side के अंदर जा करके तीन dot होगा वह आप mobile के अंदर आप सेट कर लेना उस dot पे लगाना और उसके बाद में आपकी quality आप देख लेना कितना quality जितना quality बढ़ाऊंगे उतना आपका वीडियो अच्छे से दिखेगा ठीक है तो आज अपने इसके बारे में फड़े कल अपने structure of the bacteria और एक दो क्लास ओर लगेगी उसके बाद में यूनि करेंगे कि next topic start करें या इसी को complete करते हैं देखते हैं ठीक है दन्यवाज आज इतना ही